हर रोज एक नई कहानी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। मंदाकिनी की तीन बहुएं होती हैं, ऋतु, डिम्पल और अक्षरा। अक्षरा एक गरीब घराने से होती है, वहीं उसकी दोनों जेठानियां डिम्पल और ऋतु दोनों ही खूब अमीर होती हैं और इसीलिए मंदाकिनी हमेशा सिर्फ उन्हीं की तरफदारी करती और बेचारी अक्षरा पर अत्याचार। अरे ओ बेवकूफ औरत, अब तक तूने गाजर का हलवा नहीं बनाया। अरे ठंड चली जाएगी तब बनाएगी क्या गाजर का हलवा? और नहीं तो क्या, जाओ जाकर फटाफट से सारा खाना और गाजर का हलवा बनाओ, वरना तुम्हें आज खाना नहीं मिलेगा, भूखी ही मरोगी फिर। और हाँ, खाना बनाने के बाद तुम मेरे कमरे की साफ सफाई भी कर देना और फिर मेरे सर की मालिश भी, ठीक है? ठीक है जेठानी जी, माँ जी। बेचारी अक्षरा नौकरानी की तरह घर का सारा काम किया करती। ऋतु और डिम्पल सास के लिए साड़ी और ज्वेलरी लाती हैं। मॉम जी, ये देखिए आपकी प्यारी बहुओं ने आपके लिए क्या लिया है, डिजाइनर साड़ी और महंगे गहने। अरे वाह, ये तो कमाल ही कर दिया तुम दोनों ने। सीखो इन दोनों से कुछ देखो। अरे कैसे तोहफे लाकर मेरा दिल जीत लेती हैं ये दोनों हर बार, नजर ना लगे।
ओफो मॉम जी, आप भी ना किस गरीब फटीचर से ये सब कह रही हो। इस दो कौड़ी की अक्षरा के पास तो इतने पैसे हैं भी नहीं कि ये आपके लिए कोई तोहफा खरीद कर ला सके। हम दोनों अमीर जेठानियों को तो बहुत शर्मिंदगी महसूस होती है कि हमारी देवरानी एक गरीब औरत है। हाँ
बिल्कुल सही कह रही है ऋतु बहू तू। शर्म तो मुझे भी बहुत आती है इस निगौड़ी को कहीं ले जाने में। मेरी सारी सहेलियां मेरा मजाक बनाती हैं कि तेरी दो बहुएं तो अमीर हैं पर एक बहू निहायती गरीब। छे, तब मुझे बहुत बुरा लगता है। पता नहीं किस कूड़ेदान से उठा कर लाया है इसे मेरा छोटा बेटा परम। अक्षरा को अपनी सास और जेठानियों की इन सारी कड़वी बातों को सुनकर बहुत बुरा लगता है। वो रसोई में जाकर बिलख बिलख कर रोती है। <laughs> जब देखो तब मुझे मेरी गरीबी के कारण कुछ ना कुछ सुनाते रहते हैं। मैं गरीब हूँ, इसमें अब मैं क्या कर सकती हूँ? <laughs> कब समझ आएगा इस समाज को कि गरीब और अमीर दोनों एक बराबर होते हैं, उनमें कोई फर्क या अंतर नहीं रहता, बस उन्हें तो गरीब बोल बोल कर दबाया जाता है। अगले दिन जब अक्षरा डिम्पल के कमरे से गुजर रही होती है, तभी वो डिम्पल और ऋतु को आपस में बातें करते हुए सुनती है। <laughs> क्या कमाल का उल्लू बनाया हमने अपनी बुढ़िया सास को। <laughs>
<laughs> उसे लगा कि हमने ही उन्हें वो सब खरीद कर दिया है, जबकि वो पैसे हमारे नहीं उन्हीं के बेटों के थे। <laughs>
ये बात सुनकर अक्षरा चौंक जाती है।
हम तो अपनी फूटी कौड़ी भी खर्च ना करें इस बुढ़िया पर। अब तो बस हमारा टारगेट यही होना चाहिए कि कैसे हम अपने पतियों से प्रॉपर्टी हड़प कर अपने नाम करा लें। हाँ,
और पहले से भी और अमीर बन जाए, है ना?
दे ताली, दे ताली।
ओह, इसका मतलब दोनों जेठानी जी जो कुछ भी माँ जी के लिए करती हैं वो सब दिल से नहीं होता। हाँ, वो सब दिखावा होता है। और तो और इतने अमीर होने के बावजूद भी इन दोनों में इतना लालच है कि अपने पतियों को भी लूटना चाहती हैं। अगर मैंने ये सारी बात माँ जी को बताई तो वो मुझ पर विश्वास ही नहीं करेंगी। खैर, मुझे इन सब मामलों से दूर ही रहना चाहिए, मेरा कोई हक नहीं बनता। अक्षरा के सामने दोनों अमीर जेठानियों की असलियत तो आ जाती है, लेकिन वो फिर भी किसी से कुछ नहीं बोलती और अपने काम से काम रखती, क्योंकि उसे पता होता है कि मंदाकिनी की आंखों पर ऋतु और डिम्पल के झूठे प्यार का चश्मा चढ़ा हुआ है। एक दिन जब मोहल्ले में माता रानी का जगराता होता है तभी मैं तो फुल ऑन रेडी हो गई हूँ जगराते में जाने के लिए।
माँ जी, आप दोनों जल्दी से तैयार हो जाओ।
हाँ, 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 मैं आ रही हूँ, बस लिपस्टिक लगाना रह गया है। तभी वहां पर अक्षरा भी सच सवर के हाथ में प्रसाद की थाली लेकर आ जाती है और सास मंदाकिनी से कहती है, माँ जी, मैं ये शीरा बना दिया है मैंने भोग प्रसाद के लिए, चलिए कांता मौसी के घर जगराते पर।
अरे ओ मैडम, तू कहाँ चल रही है? तेरा दिमाग तो ठिकाने पर है ना?
मतलब माँ जी, ये आप क्या कह रही हो? मैं तो आप लोगों के साथ ही चल रही हूँ माता रानी के जगराते में, तो कांता मौसी के घर में रखा गया है, वहाँ जाना है ना। तुम्हारी साड़ी देखी है, नेकलेस देखो और चप्पल भी देखो। हाँ, अरे मोहल्ले के कचरे वाले के पास भी तुमसे अच्छे और महंगी साड़ियां हैं, समझी?
और ऐसे भिखारन बनकर चलोगी तो सब लोग तुम पर हंसेंगे, और साथ में मॉम जी और हम दोनों जो उनकी अमीर बहुएं हैं, हम तीनों की भी नाक कट जाएगी। हाँ।
सुन रे अक्षरा बहू, तू हमारे साथ नहीं आ रही है, और अगर आना ही है तो मेरी बहू बनकर मत आ, मेरी नौकरानी बनकर आ, समझ गई तू?
अक्षरा की आंखें नम हो जाती हैं और वो अपना रोना रोक नहीं पाती और कमरे में जाकर फूट फूट कर रोती है। ऐसे ही एक दिन ऋतु और डिम्पल दोनों ही अपनी सास का सोने का हार अक्षरा के कमरे में उसकी अलमारी में रख देते हैं और जब मंदाकिनी को अपना हार नहीं मिलता तो वो बौखला जाती है।
अरे किसने चुराया मेरा हार? ऋतु बहू, डिम्पल बहू, अक्षरा बहू, जल्दी से बताओ।
मॉम जी, आई थिंक आपको हम तीनों के कमरों की तलाशी लेनी चाहिए, तब जाकर आपको पता चलेगा कि हार किसने चुराया है।
यस मॉम जी, मैंने और डिम्पल ने तो नहीं चुराया है, क्योंकि हम अमीर हैं और हम ये सारी चीप हरकतें बिल्कुल भी नहीं करते। हाँ।
मंदाकिनी जब तीनों बहुओं के कमरों की तलाशी करती है, तभी उसे अपना हार अक्षरा के कमरे में मिलता है। ये देखकर वो गुस्से से आग बबूला हो जाती है।
अरे अक्षरा बहू, अरे तू गरीब है, इसका मतलब ये कि तू पैसों के लिए इतनी घिनौनी हरकत कर देगी, ये तो कोई मतलब नहीं हुआ। छे, शर्म नहीं आई तुझे चोरी करते समय, बेशर्म कहेगी।
माँ जी, मैंने कोई चोरी नहीं की, मेरा यकीन कीजिए। ये ये हार का सेट मेरे कमरे में कैसे आया, ये मुझे खुद को नहीं पता। ओए होए होए होए, अरे एहसान फरामोश, ये सब नाटक करने की कोई जरूरत नहीं है तुम्हें। तुम्हारी चोरी पकड़ी गई है।
हार का सेट क्या खुद चलकर तुम्हारी अलमारी में गया होगा? हाँ? कुछ भी बकवास करती हो पागल कहीं की। हाँ?
इससे आज मैं इसके इस गुनाह की सजा तो जरूर दूंगी। अक्षरा बहू, तू अब से हर रात घर के बाहर आंगन में सोएगी, फिर चाहे ठंड में कांप कांप कर तेरी तबीयत की ऐसी की तैसी हो जाए, मुझे उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। हाँ।
मंदाकिनी बेकसूर अक्षरा को इतनी बड़ी सजा देती है और बेचारी अक्षरा रोज रात आंगन में कपकपाती हुई ठंड में सोती है। एक दिन मंदाकिनी की तबीयत बहुत ज्यादा खराब हो जाती है और उस समय तीनों बेटे भी आउट ऑफ टाउन होते हैं। हॉस्पिटल ले जाने पर डॉक्टर तीनों बहुओं से कहते हैं,
देखिए, मंदाकिनी जी की तबीयत बहुत बिगड़ चुकी है। उन्हें दिल की बीमारी है और उनका अभी जल्द से जल्द ऑपरेशन करना होगा। आप पांच दिन में पैसों का इंतजाम कीजिए। जितना लेट करेंगे उतना ही मंदाकिनी जी की जान को खतरा बढ़ेगा।
क- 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 कितने पैसे लगेंगे डॉक्टर साहब?
अक्षरा जी, लगभग पचास हजार रुपए लगेंगे।
पचास हजार रुपए सुनकर ऋतु और डिम्पल दोनों ही भाग जाते हैं और अक्षरा पांच दिन पूरी मेहनत करके खाना बनाकर टिफिन सर्विस करती है और पैसे कमाकर अपनी सास की जान बचाती है। अपनी गरीब बहू की इस मदद से मंदाकिनी को अपने किए पर बहुत शर्मिंदगी महसूस होती है।
मुझे माफ कर दे अक्षरा बहू, मैंने तुझे गलत समझा। अमीर और गरीब के इस अंतर को मैंने सिर्फ पैसों से तोला, लेकिन आज मैं तेरे साहस से ये जान गई हूँ कि इंसान अमीर और सिर्फ दिल से होता है। जिन बहुओं की आस पर मैं टिकी रही वो तो आखिर में मुझे धोखा देकर चली गई, लेकिन मेरी छोटी बहू ने ही मेरी जान की फिक्र की। पिछले सारे गिले शिकवे भुलाकर मुझे माफ कर दे बहू।
अक्षरा और मंदाकिनी दोनों ही एक दूसरे को गले लगाते हैं और मंदाकिनी को अपनी गरीब बहू का मोल पता चल जाता है, जिसके बाद वो दोनों खुशी खुशी साथ रहते हैं, लेकिन इस बार सास बहू नहीं, माँ बेटी बनकर।
बानी की जिंदगी खुशियों से भरी हुई थी। उसका पति अभिनव उससे बहुत प्यार करता, लेकिन एक दिन अभिनव की हार्ट अटैक के कारण मृत्यु हो जाती है और बानी की दुनिया पूरी तरह बर्बाद हो जाती है। अभिनव जी, अभिनव जी, यह क्या हो गया? अब मैं क्या करूंगी? आपके बिना कैसे जीऊंगी? बताइए ना अभिनव जी, उठिए ना अभिनव जी, आप मुझे इतनी जल्दी छोड़कर नहीं जा सकते। माँ जी, पापा जी। बानी अब एक विधवा बन चुकी थी। अभिनव की मृत्यु के एक हफ्ते बाद अचानक से एक दिन बानी की सास चंदा और ससुर मनोहर दोनों ही उसका सारा सामान उठाकर घर के बाहर फेंक देते हैं और मनोहर बानी को प्रॉपर्टी के कागज दिखाते हुए गुस्से से कहता है,
ये देख, मैंने और चंदा ने अभिनव की सारी प्रॉपर्टी अपने नाम कर ली है। इसका मतलब यह है कि अब तुम्हारा यहाँ कोई हक नहीं बचा, ना रिश्ते से ना जायदाद से।
और अब तुझे यहाँ से दफा होना पड़ेगा।
ये क्या, आप दोनों, आप दोनों इस हद तक गिर जाओगे, ये मैंने कभी नहीं सोचा था। अभिनव जी तो आपके बेटे थे, उनको गए हुए अब तक सिर्फ एक हफ्ता हुआ है और आपने तुरंत कोर्ट से पेपर बनवाए और प्रॉपर्टी हड़प भी ली। लानत है आप दोनों पर, माँ बाप होने के नाते।
चल चल, ज्यादा ज्ञान के मोती मत बटोर, हाँ नहीं तो और निकल यहाँ से, आई बड़ी समझाने वाले।
चंदा बानी का सारा सामान घर के बाहर फेंक कर चला देती है और उसे भी जोर से धक्का मारकर घर से बाहर निकाल देती है। माँ जी, पापा जी, ये जो कुछ भी आप दोनों कर रहे हो ना, वो बिल्कुल गलत कर रहे हो। ये सब देखकर अभिनव जी की आत्मा कितनी दुखी हो रही होगी। आप दोनों को तो ऊपर वाला ही देख लेगा अब। हाँ,
ज्यादा बकवास मत कर और दफा हो जा जल्दी यहां से, बेवकूफ औरत।
बानी अब गांव में यहाँ से वहां दर दर भटकने लगती है और एक पेड़ की छाया में जाकर बैठ जाती है। पता नहीं अब मैं कहाँ जाऊंगी, मेरा तो कोई रिश्तेदार भी नहीं सिवाय मामा जी और मामी जी के। लेकिन मामा जी ने तो माँ के जीते जी उनसे बातचीत करना बंद कर दिया था, तो फिर क्या वो अब मेरी मदद करेंगे? भगवान का नाम लेकर एक बार जाकर देखती हूँ। बानी बड़ी हिम्मत जुटाकर अपने मामा जी और मामी जी के पास जाती है और उनके दरवाजा खटखटाती है।
बानी, तुम यहाँ? तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे घर पर आने की?
अरे चल निकल यहाँ से, अभी के अभी निकल, वरना तेरी टांगे तोड़ दूंगी मैं। हाँ।
मामा जी, मामी जी, एक बार एक बार मेरी बात तो सुनिए। मुझे मुझे अपने ससुराल से निकाल दिया गया है। मेरे पति की मौत के बाद अब मेरा इस भीषण ठंड में कोई रहने का ठिकाना नहीं है। मैं आप दोनों से हाथ जोड़कर विनती करती हूँ, मुझे कुछ दिन तक आपके घर में रहने दीजिए। मामा जी, मामी जी, मैं आपके सामने हाथ जोड़ती हूँ।
अरे यहाँ पर तूने मेरे घर को क्या धर्मशाला समझ रखा है, जो जब चाहे तब आकर रह सकती है? चल अभी के अभी मेरे घर की चौखट से दफा हो जा।
और खबरदार अगर आइंदा से तूने फिर हमें अपनी मनहूस शक्ल दिखाई तो खाल उधेड़ के रख दूंगी तेरी मैं। हाँ।
बेचारी बानी को उसके मामा जी और मामी जी भी सहारा नहीं देते। अब तो उसके पास किसी का भी सहारा नहीं था। वो कुछ जगहों पर जाकर नौकरी की तलाश तो करती है, लेकिन उसे नौकरी पर कोई नहीं रखता, क्योंकि वो कम पढ़ी लिखी थी। इसीलिए बानी को ना चाहते हुए भी कचरा बीनने का काम शुरू करना पड़ा। वो कचरे को बीन कर एक झोले में भरती है और फिर उसे कबाड़ी वाले को जाकर वजन के भाव में बेचती है।
बानी बिटिया, तुम दिखने में तो काफी अच्छे घर की लगती हो, फिर ये कचरा क्यों बीनती हो बिटिया? कोई परेशानी है क्या? अगर तुम्हें पैसों की मदद चाहिए तो मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूँ। आखिर तुम तो मेरी बेटी समान ही हो।
नहीं काका, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, लेकिन मैं अकेले ही अपना जीवन यापन कर सकती हूँ। मुझे मेरे कारण किसी को परेशानी नहीं देनी। बानी कचरा बीन कर जितना पैसा कमाती उसे जमा करके रखती और पांच रुपए का वड़ा पाव खाकर अपना पेट भरा करती और ठंड में पत्तियों को अपने ऊपर ओढ़कर सड़क पर सोया करती। जिंदगी में कभी सोचा नहीं था कि ये दिन भी देखना पड़ेगा। माँ जी, पापा जी, मामा जी, मामी जी, सबने मुझे धोखा दिया। अभिनव जी, आपके जाने के बाद मानो मेरी दुनिया ही उजड़ गई है। बुला लो मुझे भी अपने पास, मैं अब नहीं रह सकती ऐसे अकेले। तिल तिल करके तड़प तड़प कर नहीं जी सकती। बानी रोज रात बहुत रोती है। दिन गुजर जाते हैं और बड़ी ही मेहनत से बानी पैसे इकट्ठा कर लेती है और उन पैसों से वो अब एक किराए के मकान में रहने लगती है और उस मकान का किराया कम था, जो कि बानी के लिए एक बहुत ही अच्छी बात थी। माता रानी, इस नए मकान में मैं अपने जीवन की नई शुरुआत करने जा रही हूँ। मेरी मदद कीजिए और अपना आशीर्वाद सदैव मुझ पर बनाए रखिए। बानी अब उस मकान में रहने लगती है। वो दिन भर कचरा बीनती रहती और बड़ी मेहनत और मशक्कत करके अपना जीवन यापन करती। कई लोग उसके इस काम का बहुत मजाक भी उड़ाते हैं।
अरे ये देखो, ये तो अभिनव की बीवी है ना? उसकी मौत के बाद तो ये रास्ते पर ही आ गई।
चंदा काकी ने ही इसे धक्के मारकर निकाल दिया घर से। सुना है इसी ने अपने पति को जहर दिया था और उसे मार डाला। मनोहर काका और चंदा काकी ने ये साफ साफ सारे मोहल्ले में बताया है, इसीलिए ये अपने कर्मों का फल भुगत रही है, यूं इस तरह सड़क पर भिखारन की तरह कचरा बीनते हुए। हाँ। उस औरत और आदमी की इन बातों को सुनकर बानी हैरान रह जाती है। वो उन दोनों के पास जाकर गुस्से से कहती है, देखिए, अगर आपको पूरी बात नहीं पता तो उस बात का बतंगड़ भी नहीं करना चाहिए। मैंने अपने पति को नहीं मारा है, मैं तो उनसे उनके माँ बाप से भी ज्यादा प्यार करती थी और हूँ और हमेशा करती रहूंगी। उल्टा माँ जी और पापा जी ने ही एक हफ्ते बाद सारी जायदाद हड़प कर अपने नाम कर ली और मुझे घर से बाहर निकाल दिया। ये है चंदा और मनोहर चौबे की सच्चाई, और अब वो दोनों मेरा नाम बदनाम कर रहे हैं।
<laughs> बड़ी आई। अरे हर खूनी खून करके झूठ ही बोलता है।
वो तो शुक्र मना कि तेरी सास और तेरे ससुर ने तुझे कानून के हवाले नहीं सौंपा, वरना तू अभी इसी वक्त कचरा नहीं बीनती, वहां जेल में चक्की पीस रही होती, चक्की। वैसे जेल में चक्की पीसना इस तरह भिखारियों की तरह कचरा बीनने से तो बेहतर ही है। <laughs>
<laughs> सही कहा।
इस तरह से अपना अपमान सुनकर बानी को बहुत बुरा लगता है और वो अपने घर जाकर बहुत रोती है। फिर एक दिन जब वो अपने घर लौटती है तब उसे जला हुआ देखती है। ये क्या, मेरा घर, मेरा मकान, ये आग कैसे लग गई? ये ये आग लगता है जंगल से फैली है। नहीं, इतनी मुश्किल से मैंने पैसे जुटाए थे और रहने के लिए एक छत किराए पर ली थी, वो भी तबाह हो गई। बानी पूरी तरह टूट जाती है और अब तो उसका कोई भी रहने का ठिकाना नहीं था। वो गांव में फिर से दर दर भटकने लगती है और प्यास लगने पर जब वो एक कुएं से पानी लेने जाती है तभी वो एक गाय को कुएं में फंसा हुआ देखकर चौंक जाती है। अरे नहीं, ये बेचारी गाय, ये तो बुरी तरह इस कुएं में गिरकर फंस गई है। मुझे मुझे इसे जल्द से जल्द बाहर निकालना होगा। बानी तुरंत एक मुलायम रस्सी लाती है और उससे गाय को कुएं से बाहर खींच निकालती है और इस बात पर ध्यान देती है कि कहीं गाय को बाहर निकलते वक्त कोई चोट ना आए। वो सुरक्षित रूप से गाय को बाहर निकाल लेती है। तभी अचानक से वो गाय एक जादूगरनी में बदल जाती है और ये दृश्य देख बानी चकित हो जाती है।
गाय? एक जादूगरनी? ये, ये सब कैसे? शुक्रिया बानी, तुमने मुझे इस कुएं से बाहर निकालकर मेरी बहुत मदद की। एक दुष्ट जादूगर ने मुझसे बदला लेने के लिए मेरी शक्तियों को अपने वश में करके मुझे कमजोर बना दिया था और मुझे एक गाय बनाकर इस कुएं में ढकेल दिया। मैं तुम्हारी स्थिति जानती हूँ बानी। मैंने अपने जादू से तुम्हारी पीड़ा को भांप लिया है और मैं तुम्हारी मदद करना चाहती हूँ। लेकिन जादूगरनी जी, आप मेरी मदद कैसे कर पाओगी? जादूगरनी जादुई शक्तियों से एक हॉट एयर बलून को वहां प्रकट करती है, जिसमें सवार होकर दोनों ही चांद पर पहुंचते हैं। अब चांद ही है तुम्हारा घर, अब यही है तुम्हारा बसेरा बानी। ये लो, ये जादुई छड़ी, इसकी मदद से तुम यहाँ आसानी से रह पाओगी। धन्यवाद जादूगरनी जी, आपका लाख लाख धन्यवाद। मैं सदैव आपकी एहसानमंद रहूंगी। और इस तरह एक गरीब कचरे वाली चांद पर जाती है और वहीं अपनी जिंदगी खुशहाल तरीके से व्यतीत करती है। अनोखी की शादी राजवीर से होती है। ससुराल में सास बर्फी देवी और ससुर उदय रहते हैं। अनोखी हमेशा से ही खाना बनाने में बहुत माहिर होती है और तो और वो खाने के पदार्थों को अनोखे रूप से बनाने में एक्सपर्ट होती है। ससुराल में सभी उसके खाने की खूब तारीफ करते।
वाह भाई वाह, क्या खाना बनाया है तुमने अनोखी बहू। देख लो राजीव की अम्मा, क्या स्वादिष्ट खाना पकाती है तुम्हारी बहू, तुमसे भी बढ़िया। <laughs>
हाँ अनोखी बहू, एकदम लाजवाब खाना पकाया है। क्या खीर बनाई है, मुझे मेरी दादी माँ की याद आ गई। वो भी इसी तरह की खीर बनाती थी, वो भी चूल्हे पर।
आखिर बीवी किसकी है अम्मा?
थैंक यू सो मच, आप तीनों को मेरा खाना पसंद आया। ये देखकर और जानकर मुझे बहुत खुशी हो रही है। ये लो अम्मा जी, और खीर लो और पूरी भी खाओ। आपके और पापा की सेहत को ध्यान में रखते हुए तेल कम डाला है।
ये लो अनोखी बहू, तुम्हारा शगुन। जुग जुग जियो और सदा सुहागन रहो। हम्म।
ये लो, मेरी तरफ से भी शगुन रख लो।
उदय और बर्फी देवी दोनों ही अनोखी को नेक देते हैं और अनोखी उनके पैर छूकर आशीर्वाद लेती है। अनोखी और राजवीर दोनों का शादीशुदा रिश्ता भी अच्छा चल रहा होता है। एक रात दो बजे।
बहू, मुझे ना पिज्जा खाने का बहुत ही मन कर रहा है।
अरे बौरा गया हो का? रात के दो बजे आपके स्वर्गवासी पिताजी ने कोई पिज्जा शॉप खुला रखा होगा क्या?
अनोखी, मन तो मेरा भी बहुत कर रहा है पिज्जा खाने का, लेकिन अब रात के दो बजे पिज्जा कहाँ से लाया जाए? तुम्हें कोई ट्वेंटी फोर बाई सेवन ओपन रहने वाला पिज्जा शॉप पता है क्या हमारी कॉलोनी में?
नहीं राजवीर, ऐसा तो कोई पिज्जा शॉप नहीं है, लेकिन मेरे पास इसका अनोखा जुगाड़ है।
मतलब?
अ, मुझे बस दस मिनट दीजिए पापा जी, मैं अभी आई।
अनोखी किचन में जाकर बचे हुए पराठों के ऊपर सब्जी, चीज, मेयोनीज और बाकी चीजों को अप्लाई करके टॉपिंग बनाती है और उन पराठों को अवन में फटाफट गर्म करके उदय और राजवीर को परोसती है। आ, ये रहा पिज्जा पराठा।
पिज्जा पराठा? ये क्या है अनोखी बहू? हाँ अनोखी, पिज्जा और पराठा ये दोनों तो दो अलग अलग डिशेस है ना।
राजवीर, पापा जी, पिज्जा पराठा मतलब मैंने बचे हुए पराठों पर पिज्जा की टॉपिंग डाली है और उसे अवन में गर्म करके आप दोनों को परोस दिया। सिंपल। पिज्जा के बेस की जगह पराठे को पिज्जा बेस बना दिया। खाकर देखिए और बताइए कैसा बना है। हुँ? राजवीर और उदय पिज्जा पराठा को खाते हैं और उसे खाने के बाद उन दोनों को वो बहुत ही ज्यादा पसंद आता है, अच्छा लगता है।
अरे वाह अनोखी बहू, तुम्हारा ये अनोखा पिज्जा पराठा आविष्कार तो एकदम गजब है। हाँ अनोखी, ये पिज्जा पराठा तो नॉर्मल वाले पिज्जा से भी बहुत ज्यादा टेस्टी है। पिज्जा बेस की जगह पराठे ने ले ली and paratha rocks, it's super amazing, I just loved it.
अच्छा जी, तो मैं भी चख के जरा देखूं आखिर कैसा है ये pizza paratha.
Why not अम्मा जी, ये लो ना, खाओ आप भी। बर्फी देवी भी पिज्जा पराठा को खाती है और उसे भी बहुत ज्यादा मजा आता है।
आय हाय हाय हाय, गजब गजब गजब, क्या कमाल का पिज्जा पराठा है, मैं तो और खाऊंगी। हाँ।
आप सब खाइए, मैं और भी बनाकर लाती हूँ।
बहू, इस बार ना चीज थोड़ा ज्यादा डालना, चीज चार चांद लगा रहा है पराठे के साथ।
<laughs> ओके पापा जी।
और हाँ अनोखी, मुझे कल टिफिन में भी पिज्जा पराठा ही देना, ऑफिस में अपने दोस्तों के साथ खाऊंगा, वो भी कोक के साथ।
ठीक है राजवीर, दे दूंगी। अनोखी रसोई में जाकर और भी पिज्जा पराठा बनाती है और सभी को परोसती है और पूरा परिवार मजे से पिज्जा पराठा खाते हुए आनंद उठाता है। अगले दिन जब अनोखी राजवीर को टिफिन में भी पिज्जा पराठा देती है, तब उसे खाकर राजवीर के दोस्त भी पिज्जा पराठा के दीवाने हो जाते हैं। सब कुशल मंगल चल रहा होता है, लेकिन एक दिन बाजार में अनोखी को उसकी सहेली गुनगुन मिलती है। अनोखी, तेरे और राजवीर के बीच सब कुछ ठीक तो है ना? हाँ गुनगुन, अब लेकिन तू ऐसा क्यों कह रही है?
अजीब बात है, अगर तेरे और उसके बीच सब कुछ ठीक है तो फिर वो हमारी कॉलोनी में एक औरत के साथ कैसे रहता है? हाँ, मतलब वो औरत खुद को उसकी बीवी मानती है। दो महीने पहले ही उन दोनों ने शादी की है। मुझे लगा कि तेरे और राजवीर के बीच सब खत्म हो गया है, इसीलिए उसने दूसरी शादी की होगी।
राजवीर की दूसरी शादी की खबर सुनकर मानो अनोखी के पैरों तले जमीन खिसक जाती है।
क्या ऐसा ऐसा कैसे कर सकते हैं राजवीर? मेरे साथ ऐसा? गुनगुन, क्या तू मुझे उस घर तक ले जा सकती है? हाँ हाँ अनोखी, चल अपने आप को संभाल। गुनगुन और अनोखी ऑटो रिक्शा में सवार होकर उस घर तक पहुंचते हैं और खिड़की में से ही अनोखी देखती है कि राजवीर उस औरत को गले से लगा रहा है और दोनों घर के अंदर एक दूसरे के करीब आ रहे हैं। राजवीर की नज़र अचानक से खिड़की पर जाती है और वो अनोखी को देख लेता है और बाहर आकर कहता है,
अनोखी, अनोखी जैसा तुम समझ रही हो वैसा कुछ भी नहीं है। मेरी बात सुनो अनोखी, अनोखी।
अनोखी राजवीर को एक जोरदार थप्पड़ लगाती है और रोते हुए उस पर गुस्से से चिल्लाती है, Shut up, just shut up Rajveer, अब मैं तुम्हारे साथ एक पल के लिए भी नहीं रह सकती। I want divorce. अनोखी और राजवीर का कुछ महीनों बाद डिवोर्स हो जाता है। राजवीर डिवोर्स को रोकने की बहुत कोशिश करता है, पर अनोखी अपनी आत्मा सम्मान को चुनती है और राजवीर को छोड़ देती है और अकेली एक छोटे से मकान में रहने लगती है। अनोखी के माँ-बाप इस दुनिया को छोड़कर बहुत समय पहले ही चले गए थे। राजवीर ने मुझे जो दर्द दिया है मैं उसे कभी भूल नहीं पाऊंगी, लेकिन अब मैं अपने जीवन की नई शुरुआत करूंगी, एक नए सिरे से, और मुझे हिम्मत नहीं हारनी होगी। तलाकशुदा हूं तो क्या हुआ, अब मैं अपने पैरों पर खड़ी होकर रहूंगी। अनोखी अपना एक फूड स्टॉल खोलने का तय करती है और वहां पर वो उसकी सबसे अनोखी डिश यानी कि पिज्जा पराठा बनाकर बेचने लगती है। ग्राहक अनोखे पिज्जा पराठा को देख बहुत आकर्षित हो जाते हैं और अनोखी की भी काफी तारीफ करते हैं।
अरे वाह, बहुत औसम है ये पिज्जा पराठा। अब तो मुझे जब भी पिज्जा खाने का मन करेगा तब मैं किसी पिज्जा शॉप में नहीं बल्कि आप ही के स्टॉल पर आऊंगा। अरे बहुत कमाल का है ये पिज्जा पराठा। मेरी तरफ से तो टेन ऑन टेन मार्क्स हैं इसके लिए। मुझे अपने घर पर ले जाने के लिए भी पांच पिज्जा पराठा पार्सल कर दो। पिज्जा पराठा को खाकर मेरे परिवार के सदस्य भी बहुत खुश हो जाएंगे।
ठीक है जी, मैं अभी आपका पार्सल पैक करती हूँ। धीरे धीरे अनोखी का पिज्जा पराठा पूरे शहर में मशहूर हो जाता है और सभी लोग दूर दराज से भी पिज्जा पराठा खाने के लिए आते हैं। वहीं दूसरी तरफ राजवीर की दूसरी बीवी उसका पैसा लूटकर भाग जाती है और वो अब अनोखी के स्टॉल पर उससे माफी मांगने आता है।
अनोखी, मैं जानता हूं कि मैंने तुम्हारे साथ जो कुछ भी किया वो बहुत गलत किया और उसके लिए मैं माफी मांगने का हकदार भी नहीं हूं, लेकिन फिर भी मुझे एक आखिरी मौका दे दो। प्लीज मुझे माफ कर दो अनोखी। हमारा रिश्ता सिर्फ कागज पर खत्म हुआ है। हम दोनों फिर से अपने रिश्ते की और अपनी जिंदगियों की नई शुरुआत कर सकते हैं ना?
मैं तुम्हारे साथ हरगिज नहीं जाऊंगी राजवीर। उस दिन के बाद तुम्हारे और मेरे बीच कुछ नहीं रहा। मैं अपनी जिंदगी में बहुत आगे बढ़ चुकी हूँ और मैं बहुत खुश भी हूँ। चले जाओ यहाँ से राजवीर, और प्लीज आइंदा से मुझे अपनी ये गंदी शक्ल मत दिखाना। नफरत है मुझे तुमसे, क्योंकि तुम एक धोखेबाज और गद्दार आदमी हो। Get lost Rajveer. Rajveer शर्म से गर्दन झुकाकर वहां से चला जाता है और वहां पर मौजूद सभी लोग उसे देख रहे होते हैं। अनोखी पिज्जा पराठा बेचकर बहुत सारे पैसे कमाने लगती है और अपनी जिंदगी में खूब सफलता प्राप्त करती है। जोगपुर कहकर एक गांव में सीरत नामक एक गरीब लड़की अपने भाई भाभी संग रहा करती थी। सीरत कॉलेज में पढ़ती थी। उसके माता पिता की कुछ सालों पहले मृत्यु हो चुकी थी। सीरत के भाई का नाम चिराग होता है और भाभी का नाम राखी। सीरत अपने भाई भाभी को पैसों की मदद हो इसीलिए पार्ट टाइम ऑटो रिक्शा चलाती और उनका हाथ बटाया करती। काका, आपको मोहिंदर चौक में छोड़ना है या बिरला कोठी के पास ही? उस हिसाब से मुझे लेफ्ट या राइट का टर्न लेना है।
बिटिया, मुझे मोहिंदर चौक में ही छोड़ दो।
सीरत उस पैसेंजर को सही सलामत मोहिंदर चौक पे छोड़ती है।
अरे तुम बहुत अच्छी हो बिटिया। जहां आजकल की बाकी ऑटो चालक इतनी बेरहमी से ऑटो रिक्शा चलाते हैं, वहीं तुम तुमने इतने अच्छे से ऑटो चलाया कि मुझ बुढ़े को कोई दिक्कत नहीं हुई। शुक्रिया बेटा, भगवान तुम्हें खूब सफलता दे। ये लो, ये लो तुम्हारे पैसे बेटा।
धन्यवाद काका, आशा करती हूँ कि आपका दिन मंगलमय हो। चलती हूँ, अपना ख्याल रखिए।
सीरत अपने सभी पैसेंजर संग बहुत अच्छे से पेश आती और गांव में सभी उसकी सराहना करते रहते। वो दिन भर जितने भी पैसे कमाती, सारे पैसे अपने भाई भाभी को दे देती। उसकी भाभी राखी स्वभाव से थोड़ी बुरी और लालची होती है। ये क्या है, आज इतनी कम कमाई कैसे हुई तुम्हारी सीरत मैडम? कहीं टहलने चली गई थी क्या किसी के साथ ठंड के मौसम का मजा उठाने? हम्म?
नहीं राखी भाभी, दरअसल इतनी ठंड हो रही है कि सभी अपने घर पर ही हैं। मुश्किल से ही ग्राहक मिल रहे थे आज। संभावना है कि आने वाले कुछ घंटों बाद सरकार अलर्ट भी दे दे। बर्फबारी भी हो रही है ना।
सही है, मतलब बहाना बनाने का आर्ट भी कोई तुमसे सीखे। सच में लास्ट वार्निंग दे रहा हूं, कल से अगर 12 घंटे की शिफ्ट में एक हजार रुपए के नीचे कमाए तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। समझ गई ना तुम?
तब तो हम इसे घर में ही नहीं लेंगे। हाँ ठीक है चिराग भैया। सीरत उदास हो जाती है और कंबल ओढ़कर खूब रोती है। अब से उस बेचारी को ओवर टाइम ऑटो चलाकर पैसे कमाने पड़ते हैं। कड़ाके की ठंड में भी सीरत काम करती है। फिर घर आने के बाद भी राखी उससे घर का सारा काम करवाती है। जल्दी से खाना बना दो, आज ना गर्मा गर्म पनीर पकौड़े, छोले भटूरे और पुलाव बनाओ। और हाँ, गाजर का हलवा भी। गाजर के हलवे के बिना तो सर्दी फीकी है। और ये सब होने के बाद जरा झाड़ू पोछा भी लगा देना, ठीक है? ठीक है राखी भाभी। बेचारी सीरत घर का सारा काम करती है। फिर एक दिन अचानक से राखी सीरत के लिए एक अमीर बिजनेसमैन का रिश्ता लाती है। सीरत, ये देख, ये लड़का, इसका नाम निहार है और ये एक अमीर बिजनेसमैन है। अच्छा परिवार है। अगर तुम्हें इसके साथ शादी के लिए हाँ करनी है तो बता दो, फिर हम हमारी तो लॉटरी ही लग जाएगी, क्योंकि ये हमें ढेर सारे पैसे भी देगा। हाँ लेकिन राखी भाभी।
सीरत, राखी ने अगर कोई रिश्ता लाया है तो सोच समझ कर ही तय किया होगा ना। और वैसे भी यूं तिल तिल करके जीने से अच्छा तो खुद भी एक अच्छे परिवार में जाकर रह और हमें भी उसका फायदा उठाने दे।
सुन सीरत, कल निहार अपनी माँ नीलांबरी के साथ यहाँ पर हमारे घर पे आ रहा है। नीलांबरी जी को चॉकलेट्स बहुत पसंद हैं, वो भी हेल्दी चॉकलेट्स। मैंने उनसे कह दिया है कि तुम कितने बढ़िया चॉकलेट्स बनाती हो, तो तुम कल उनके लिए तरह तरह के चॉकलेट्स ही बनाना, ठीक है? ठीक है राखी भाभी, चिराग भैया। सीरत बेमन ही अलग अलग प्रकार के चॉकलेट्स बनाती है। वो बचपन से ही चॉकलेट बनाना जानती थी, क्योंकि उसके पिता एक चॉकलेट फैक्ट्री में काम करते थे। तो उसने अपने दिमाग को चलाकर घर में कैसे चॉकलेट्स बनाए जाएं, इसकी सोच खुद ब खुद तय की और चॉकलेट्स बनाना सीख लिया। अगले दिन जब नीलांबरी और निहार सीरत को देखने आते हैं तभी हम्म, यम, क्या चॉकलेट्स बनाए हैं सीरत my dear, तुम तो एकदम बेस्ट हो। निहार, तुमसे मैं कुछ भी नहीं पूछूंगी कि तुम्हें सीरत पसंद आई या नहीं, हम्म, क्योंकि मुझे तो सीरत बहुत पसंद आ गई है और अब अब सीरत ही बनेगी तुम्हारी धर्मपत्नी और हमारे ओबेरॉय खानदान की बहू। वाह जी वाह वाह वाह, इसी बात पे और दस चॉकलेट्स ठूसिए नीलांबरी जी, ये लीजिए। खुशी के मारे राखी नीलांबरी के मुंह में और भी बहुत सारे चॉकलेट्स ठूसती है और निहार और सीरत की शादी हो जाती है। राखी और चिराग दोनों को भी सीरत की शादी से मुनाफा होता है, क्योंकि नीलांबरी उन्हें भी कई सारे पैसे देती है। शादी के बाद सीरत की जिंदगी पूरी तरह बदल जाती है। वो अब अमीरों जैसा जीवन जीने लगती है। उसे किसी भी चीज की कमी नहीं रहती, लेकिन इन सब की खुशियों के साथ ही उसे एक बहुत बड़ा धोखा मिलता है। जब वो निहार के ऑफिस में उसे टिफिन देने जाती है, तभी वो वहां पर उसे एक लड़की के साथ रोमांस करते हुए देख लेती है।
इसका मतलब निहार जी, आपका और इस लड़की का शादी के पहले से ही अफेयर था।
देखो सीरत, मैं तुम्हें सब कुछ समझाता हूँ। मैंने मैंने तुमसे शादी सिर्फ और सिर्फ मेरी मॉम की खुशी के लिए की, क्योंकि उन्हें तुम्हारी तरह एक नॉर्मल सभ्य संस्कारी लड़की पसंद है और मेरी गर्लफ्रेंड मॉडर्न जमाने की है और हम दोनों के प्यार को मॉम और मेरी फैमिली वाले कभी एक्सेप्ट नहीं करेंगे।
<laughs> तो फिर आपने मुझे क्यों धोखा दिया? शादी से पहले ही बता देते ना मुझे सब कुछ, या फिर सारे आम इनकार कर देते शादी करने से। बस बहुत हुआ अब। मैं उन बाकी लड़कियों में से नहीं हूँ जो बेचारी अबला नारी बनेंगी और सब कुछ सहन कर लेंगी और चुप रह जाएंगी। I want divorce, मुझे तलाक चाहिए निहार ओबेरॉय। मैं अभी के अभी नीलांबरी जी को सारा सच बताने जा रही हूँ।
सीरत, सीरत, सीरत रुको, सीरत, सीरत मेरी बात सुनो, मेरी मेरी बात तो सुनो।
सीरत घर जाकर नीलांबरी को सारा सच बताती है और घर छोड़कर चली जाती है और अपने भाई भाभी के पास चली आती है। लेकिन तभी उसके भाई भाभी चिराग और राखी उसे घर में लेने से मना कर देते हैं। अरे बेवकूफ औरत, तुम्हारा दिमाग ठिकाने पर है क्या? तुम्हें पता भी है तुम इतनी सारी शान शौकत को छोड़कर यहाँ पर फिर से मुंह उठाकर आ गई।
सीरत, क्या हुआ अगर निहार का किसी और के साथ अफेयर है? उसने तुम्हें तो किसी चीज की कमी नहीं खलने दी ना। तुमने तो अपनी सास नीलांबरी की खुशी के बारे में तक नहीं सोचा।
मैंने जो कुछ भी किया है एकदम सही किया है। जिस रिश्ते में मेरा सम्मान नहीं, मैं उससे जबरदस्ती के बनावटी रिश्ते में नहीं रह सकती। वो एक पिंजरा है। आपकी नजरों में वो सोने का पिंजरा होगा, लेकिन मेरे लिए नहीं। राखी और चिराग सीरत को घर पर नहीं लेते, क्योंकि अब उन्हें भी निहार से कोई फायदा नहीं मिलने वाला था। जब सीरत अपनी ऑटो चलाने के लिए तय करती है तो पता चलता है कि राखी ने उसकी ऑटो को भी बेच दिया है। अब सीरत बेचारी पूरी तरह बेसहारा हो चुकी थी, उसका कोई भी नहीं था और वो सड़क पर दर दर भटक रही थी। मेरी ऑटो भी राखी भाभी ने बेच दी। मुझे हर तरफ से सिर्फ और सिर्फ धोखा ही मिला और कुछ नहीं। अब मैं क्या करूं, कैसे अपने पैरों पर खड़ी रहूं फिर से? तभी चलते चलते उसे कई सारे ढाबे और ठेले नजर आते हैं और उनसे प्रेरणा लेकर वो भी अपना एक ढाबा खोलने का सोचती है, और वो भी चॉकलेट ढाबा, जहां पर सीरत तरह तरह के स्वादिष्ट चॉकलेट्स बनाती है और उन्हें बेचती है।
आए हाय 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 हाय, आए इस चॉकलेट को खाकर तो मजा ही आ गया। सीरत जी, ऐसा कौन सा जादुई इंग्रेडिएंट मिलाया है आपने इसमें? अरे सच में महंगे महंगे चॉकलेट की भी इतनी अच्छी टेस्ट नहीं होती जितनी कि आपकी चॉकलेट्स में है।
Thank you. सीरत खूब मेहनत करके अपना चॉकलेट ढाबा चलाती है और उसकी बहुत तरक्की भी होती है। छह महीनों के कोर्ट पीरियड के बाद सीरत और निहार का तलाक भी हो जाता है और सीरत आगे चलकर अपनी खुद की चॉकलेट कंपनी खोलती है और अपने जीवन में खूब सफलता प्राप्त करती है। प्राप्त करती है। राधिका जब दो साल की थी तभी ही उसके माता-पिता उसे इस दुनिया से छोड़कर चले गए थे, जिसके बाद राधिका अपने चाचा और चाची के पास ही रहने लगी। राधिका की चाची और चाचा उसे एक नौकरानी की तरह रखते और उससे काम करवाकर उसे घर में रहने की जगह देते।
अरे ओ करमजली, अभी तक खाना नहीं मिला है मुझे, जल्दी से खाना बना। और हाँ, आज पापड़ भी तलना। हम्म।
और खाना खाने के बाद मेरे पैरों की मालिश भी कर देना।
आ, जी चाची जी, जी चाची जी। चाची और चाचा दोनों ही राधिका पर बहुत अत्याचार करते। राधिका की अब शादी की उम्र हो चुकी थी। चाचा और चाची दोनों ही उसके लिए एक अमीर घराने का रिश्ता लाते हैं।
राधिका, वक्त आ गया है तेरी शादी की शहनाई बजने का। हाँ बिटिया, तू तो हमारे सर पर बोझ है, लेकिन अब ये बोझ किसी और घर जाएगा। लड़का बहुत अमीर है, तेरी जिंदगी बदल जाएगी। हाँ।
सच? मुझे तो यकीन ही नहीं हो रहा है। लेकिन ये सब हुआ कैसे? उन्होंने तो मुझे देखा भी नहीं। राधिका अब अपनी शादी की बात को लेकर बहुत खुश थी। वो रसोई में गुनगुनाते हुए खाना पका रही होती है, तभी उसके मन में एक ख्याल आता है। आह, लेकिन चाची जी और चाचा जी दोनों ही मुझसे इतनी नफरत करते हैं, मेरे साथ नौकरानी की तरह पेश आते हैं, फिर फिर अचानक से यूं मुझे एक अमीर घराने की बहू बनाने का फैसला, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा। कहीं कोई नहीं नहीं, मैं कुछ ज्यादा ही सोच रही हूँ। राधिका की शादी अनुज से हो जाती है और वो अब एक बड़े घराने की बहू बन जाती है, लेकिन शादी के दूसरे दिन ही अनुज उसे घर से बाहर निकाल देता है।
निकल जाओ मेरे घर से, अभी के अभी।
लेकिन लेकिन अनुज जी, आप आप ऐसा क्यों कर रहे हो? आप मुझे अपने घर से क्यों निकाल रहे हो? मैं आपकी धर्म पत्नी हूँ, मुझे मुझे मत निकालिए, मैं आपसे विनती करती हूँ। आप आ, आप तो मुझसे प्यार करते हो ना अनुज जी, तो फिर। तभी राधिका की सास कादम्बरी गुस्से से बोलती है,
अरे ओ कलमुही, एक बार हम कह रहे हैं, हाँ, उ तोहरा के समझ में नहीं आवत है का? हमार लल्ला तोहरा से कौनो प्यार व्यार नहीं करत है। चल दफा हुई जाए यहाँ से। हाँ।
सिक्योरिटी, इस कचरे को यहाँ से साफ कर दो, निकाल दो इसे गेट से बाहर धक्के मारकर।
और नहीं तो का, डायन कहीं की। हाँ।
राधिका बिलख बिलख कर रोने लगती है और अनुज और कादम्बरी से विनती करती है, लेकिन वो दोनों उसकी एक नहीं सुनते और उसे घर से बाहर निकाल देते हैं। बेचारी राधिका जब फिर से लौटकर अपने चाचा और चाची के पास आती है तभी देखिए ना चाचा जी, चाची जी, अनुज जी और माँ जी ने मुझे घर से बाहर निकाल दिया। अभी तक तो हमारी शादी को पूरे चौबीस घंटे भी नहीं हुए हैं।
तो तू अब क्या यहाँ पर हमारी छाती पर मूंग दलने आई है क्या? हाँ, तुझे सच सुनना है ना तो सुन ले। सच ये है कि तेरी ये शादी एक सौदा था। हाँ, अनुज की कुंडली में एक बहुत बड़ा मारकेश दोष था, जिसे तेरी कुंडली मिलान करके तेरी राशि मिल रही थी, और इसीलिए मैंने और तेरे चाचा जी ने उनसे लाखों रुपए लिए और तेरी उससे शादी कराई। हाँ,
और अब अनुज का मारकोश दोष जो था वो तुझ पर आ गया है। अनुज उस मारकोश दोष के कारण मरने वाला था, लेकिन उसे सिर्फ उसकी राशि और कुंडली के गुणों से मिलने वाली लड़की ही बचा सकती थी, और वो तुम हो।
अब अनुज की मृत्यु तेरे सर पर चढ़ गई है। अनुज का मारकेश दोष उसकी धर्मपत्नी राधिका का हो गया है। हाँ, इसका मतलब कि तू अब किसी भी पल मर सकती है। <laughs> हमें क्या, हम तो लखपति बन ही गए हैं। <laughs>
अपने साथ हुआ इतना बड़ा धोखा देख राधिका के पैरों तले जमीन खिसक जाती है। राधिका हैरान और स्तब्ध रह जाती है। क्यों, क्यों, क्यों किया आपने ऐसा चाची जी? लालच में आकर आपने मेरी जान का सौदा कर दिया, मेरे जज्बातों के साथ खिलवाड़ किया। ये आप दोनों ने अच्छा नहीं किया, बहुत गलत किया आप दोनों ने। और आप दोनों की इस घिनौनी हरकत के लिए भगवान जी आप दोनों को कभी माफ नहीं करेंगे।
अरे चल चल, दफा हो यहाँ से अपनी इस मनहूस सी शक्ल को लेकर। हम दोनों ने मिलकर तुझे बचपन से पाला पोसा है। हाँ,
तो, तो कोई एहसान नहीं किया मुझ पर। जितना आप दोनों ने मुझे खिलाया पिलाया भी नहीं होगा, उतना तो मैंने आप दोनों का काम किया है। मेरा भगवान मुझे मारकेश दोष तो क्या किसी भी दोष से बचा लेगा, लेकिन अब आप अपनी मृत्यु से डरिए। क्यों? क्योंकि पापों का घड़ा भरने में ज्यादा देर नहीं लगती। जो बोया है उसे काटना तो पड़ेगा ही। इतना कहकर राधिका वहां से चली जाती है। पहली रात तो वो कपकपाती हुई ठंड में सड़क पर ही बिताती है। फिर दूसरी रात उसे मंदिर में आसरा मिलता है।
बेटी, अगर तुम मंदिर के लिए भोजन बनाओगी तो हम तुम्हें यहाँ रख सकते हैं।
जी हाँ गुरुजी, मैं बहुत अच्छा खाना बनाती हूँ, मैं रह लूंगी यहाँ पे।
राधिका मंदिर में खाना बनाती और उसी के प्रसाद के तौर पर सभी को बांटा जाता। सभी राधिका के हाथ के बने खाने की खूब तारीफ करते, लेकिन कुछ दिनों के बाद राधिका को उस मंदिर से बाहर फेंक दिया जाता है और वो व्यक्ति होता है अनुज।
ये मेरे पापा का मंदिर है, हम इस मंदिर के मालिक हैं और मैं नहीं चाहता कि तुम जैसी पनौती का साया भी इस पर पड़े, इसलिए चली जाओ यहाँ से।
राधिका अब गांव छोड़कर चली जाती है। वो अब कचरे बीनने लगती है और कबाड़ी वाले को वो कचरा बेचकर अपना जीवन यापन करती। वो ईंट पत्थर इकट्ठा करके खुद से ही एक छोटा सा मकान बनाती है। राधिका को कचरा बीनते हुए देख लोग उस पर बहुत हंसते। <laughs> अरे ओ कचरे वाली, चल भाग भाग यहाँ से, आई बड़ी है नहीं तो। जी जी माफ कीजिएगा, माफ कीजिए। राधिका को सभी बहुत परेशान करने लगते हैं। राधिका कचरा बेच बेच कर रोजाना आधे पैसे घर में रखकर एक गुल्लक में जमा करती। बस अब और चार से पांच महीनों तक मैं रोजाना इसे गुल्लक में पैसे डालूंगी तो आसानी से ज्यादा पैसे इकट्ठा हो जाएंगे और फिर मैं अपना ठेला लगाऊंगी। मुझे बचपन से ही अच्छा खाना बनाना आता है और सभी को मेरे हाथ का बना खाना बहुत पसंद आता है। अब मेरे जीवन के कठिन हालातों के कारण मैं पढ़ लिख तो नहीं पाई, लेकिन एक खाना बनाना ही मेरी वो कला है जिसके बलबूते मैं पैसे कमा सकती हूँ। माता रानी मेरा साथ दीजिएगा। राधिका अपने घर में माता रानी की एक छोटी सी मूर्ति को रखकर उसकी हर सुबह शाम पूजा आराधना करती रहती। यूं ही पांच महीने बीत जाते हैं और राधिका ढेर सारे पैसे इकट्ठा कर लेती है। चलो अब मेरे पास बहुत सारे पैसे इकट्ठा हो चुके हैं। अब मैं शहर जाकर अपना ठेला लगा सकती हूँ। कल सुबह की मेरी बस है, मुझे सुबह पाँच बजे ही उठना होगा, इसीलिए अभी जल्दी सो जाती हूँ। राधिका सारे पैसों को अपने छोटे से संदूक में रख देती है और बत्ती बुझाकर सो जाती है। तभी आधी रात में एक चोर आकर उसके घर के पीछे के दरवाजे से अंदर घुसता है और उसके संदूक को चुरा कर ले जा रहा होता है कि तभी अचानक से राधिका उठ जाती है और चिल्ला पड़ती है, रुक जाओ, मेरे पैसे! राधिका उस चोर के पास जाकर उससे अपना संदूक छीनने की कोशिश करती है, लेकिन वो चोर उसे चाकू दिखाता है।
दूर रह वरना तेरा गला काट दूंगा। ये सारे पैसे मुझे चुपचाप ले जाने दे, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा।
मेरे पैसे मत चुराओ, मैं तुमसे हाथ जोड़कर विनती करती हूँ, मैं कचरा बीन बीन कर इन पैसों को जोड़ रही थी। मुझे छोड़ दो। तभी अचानक से वहां पर पुलिस आ जाती है और उस चोर को गिरफ्तार करके ले जाती है। राधिका को पता चलता है कि उसके पड़ोसी राजू चाचा ने पुलिस को फोन मिलाकर फौरन बुलाया। राधिका राजू चाचा को धन्यवाद कहती है और अगली सुबह बस में बैठकर शहर आ जाती है, जहां पर वो अपना छोटा सा ठेला लगाकर खाना बनाकर बेचने लगती है। थोड़े ही समय में बहुत सारे ग्राहक आने लगते हैं।
अरे वाह वाह, क्या बढ़िया खाना पकाया है। शहर के किसी भी रेस्टोरेंट में इतना स्वादिष्ट खाना नहीं खाया मैंने आज तक, जितना स्वादिष्ट ये ठेले वाला खाना है भाई। हाँ, वाकई में मुझे और एक प्लेट कढ़ाई पनीर और जीरा राइस पार्सल देना।
जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद। राधिका अपने छोटे से ठेले से ही बहुत सारे पैसे कमाने लगती है और इसी तरह आगे चलकर वो शहर में अपना एक बड़ा सा रेस्टोरेंट चेन ओपन करती है और ढेर सारी सफलता प्राप्त करती है। <laughs> मेरी इस दुनिया में अब कुछ नहीं रहा। मेरे पेट में पल रही नन्ही जान, मुझे माफ कर देना, लेकिन ये दुनिया हमारे लिए नहीं है। <laughs> स्वाति एक गरीब घराने की लड़की होती है, जिसका इस दुनिया में उसकी दादी के अलावा कोई भी नहीं होता। उसकी दादी निर्मला उसकी शादी कराने के पीछे पड़ी हुई होती हैं, लेकिन स्वाति के सांवलेपन के कारण उससे कोई भी शादी करने के लिए तैयार नहीं होता। स्वाति एक ढाबे पर नौकरानी थी और बहुत परिश्रम करके वो पैसे कमाती। बीमार निर्मला आस पड़ोस में स्वाति की तस्वीरें दिखाने जाया करती थी, लेकिन सभी उसकी बेइज्जती करते रहते। एक दिन स्वाति जब शाम के वक्त काम से लौट रही होती है, तभी वो देखती है कि पड़ोस की सुषमा काकी उसकी दादी निर्मला संग लड़ रही हैं।
अरे पगला गई हो क्या निर्मला काकी? आपकी पोती की शक्ल देखी है? जली हुई चाय जैसी शक्ल है उसकी। अरे क्यों हर गली में भटक भटक कर उसको है हर किसी को अपनी पोती की पनौती शक्ल दिखाती रहती हो और रिश्ते की बात करती रहती हो।
लेकिन सुषमा बिटिया, मेरी बात तो सुनो।
अरे चुप करो यार निर्मला काकी, हमारे पास ना फिजूल का वक्त नहीं है। आप जाओ यहाँ से। और खबरदार अगर आइंदा से अपनी काली कलोटी पोती की शक्ल दिखाई और रिश्ते देखने आई तो। हम सबके लड़के बहुत सुंदर हैं देखने में, उन्हें नौकरानियों की नहीं राजकुमारियों की जरूरत है। और आपकी सांवली पोती तो किसी नौकरानी की तरह है।
और ऐसा मत बोलो सुषमा बिटिया, मेरी स्वाति ऐसी नहीं है। वो भले ही सांवली है, लेकिन उसका मन बहुत सुंदर है। ऐसी लड़की तुम्हें दुनिया भर में कहीं नहीं मिलेगी।
अरे आप जाती हो या?
सुषमा गुस्से में निर्मला को धक्का दे देती है, जिसे देख स्वाति तुरंत निर्मला की ओर भागती है। दादी! आ, आ! दादी, दादी आप ठीक हो ना? इतनी ठंड में आपको किसने कहा था घर के बाहर निकलने को?
लेकिन स्वाति बिटिया, तेरा रिश्ता।
अरे कुछ समझाओ अपनी दादी अम्मा को, रोजाना बस तुम्हारा रिश्ता पक्का करवाने के पीछे पड़ी हुई रहती हैं और कुछ नहीं काम है इनके पास।
स्वाति निर्मला को उठाती है और उसे पकड़ती है और गुस्सैल आंखों से सुषमा की तरफ देखकर, सुषमा काकी, मुझे अपनी संस्कारों की मर्यादा को पार करने पर मजबूर मत कीजिए। आपने जो आज मेरी दादी के साथ किया है ना, खबरदार अगर आइंदा से ऐसा वैसा कुछ करने की जरूरत भी की, मैं आपका हाथ तोड़ दूंगी। स्वाति निर्मला को घर ले जाकर उसे गर्मा गर्म फुलके बनाकर खाना खिलाती है। दादी, आप ऐसा क्यों करती हो? आपको पता है ना, मेरी सांवली सूरत के कारण कोई भी मुझसे शादी नहीं करना चाहता, तो फिर आप क्यों रोजाना अपनी बूढ़ी जान को खामखा परेशान करती हो?
लेकिन स्वाति, मेरी लाडो, मेरी ये आखिरी इच्छा है कि मैं तेरी शादी होते हुए देख लूं, वरना मैं मरने के बाद भी तेरे लिए तड़पती ही रहूंगी मेरी बच्ची।
मरे आपके दुश्मन, ऐसी बातें मत किया करो दादी। आप जानती हो ना, मेरा इस दुनिया में आपके बिना कोई भी नहीं है। स्वाति के कहने के बाद भी निर्मला मानती नहीं। आखिर दादी की ममता भी तो एक माँ की तरह ही होती है। निर्मला जैसे तैसे करके एक रिश्ता ढूंढती है। उस लड़के का नाम वंश होता है। वंश के माता पिता बृंदा और जोगिंदर तीनों ही बहुत लालची होते हैं।
देखिए दादी जी, मैं आपकी पोती स्वाति से शादी करने के लिए राजी हूं, लेकिन वो सिर्फ एक शर्त पर।
कैसी शर्त बेटा? वंश बेटा, तुम जो बोलोगे मैं वो करूंगी। मुझे बस मरने से पहले अपनी स्वाति का घर बसते हुए देखना है।
वो शर्त यह है कि आपको हमें पूरे दो लाख रुपए देने होंगे, वो भी दहेज के तौर पर।
अब देखिए निर्मला जी, दहेज तो शादी ब्याह में होने वाली एक परम पवित्र रस्म ही होती है, उसे तो पूरा ही करना पड़ता है ना। क्यों वंश के पापा?
जी बिल्कुल बिल्कुल, वंश की माँ बिल्कुल सही कह रही है निर्मला जी।
निर्मला थोड़ी चिंतित हो जाती है, लेकिन फिर वो रिश्ता पक्का कर देती है और वंश को दो लाख रुपए दे देती है, जिसके बाद स्वाति को बहुत बुरा लगता है। दादी, मैं जानती हूँ कि वो पैसे आपने मेरे लिए, मेरे भविष्य के लिए ही जमा किए हुए थे, लेकिन इस तरह दहेज का साथ देना, इतनी बड़ी रकम से शादी पक्की करना, ये तो गलत है ना दादी?
अरे कुछ गलत नहीं है बेटी, मैंने जो कुछ भी किया है तेरी खुशी के खातिर किया है, और खुशियों की कोई कीमत नहीं होती।
स्वाति और वंश की शादी हो जाती है, लेकिन शादी के कुछ दिनों बाद ही निर्मला का देहांत हो जाता है, जिससे स्वाति पूरी तरह टूट जाती है। लेकिन अपनी गृहस्थी में उलझे रहने के कारण वो उन सब बातों को भूलकर आगे बढ़ जाती है। कुछ दिनों बाद स्वाति गर्भवती हो जाती है और वो ये खुशखबरी घर में सभी को बताने जा ही रही होती है कि तभी देखती है कि उसकी सास वृंदा किसी शादी के लिफाफे पर कुमकुम टीका लगा रही है। माँ जी, ये आप किसकी शादी का निमंत्रण पत्र उसके ऊपर टीका लगा रही हो? मोनिका संग वंश? मोनिका संग वंश? ये पढ़कर स्वाति हैरान रह जाती है। मोनिका? ये मोनिका कौन है माँ जी? ये सब क्या है?
तूने बिल्कुल सही समझा है जली हुई चाय की शक्ल वाली। ये मेरी और मेरी जान मोनिका की शादी का निमंत्रण पत्र है। इस घर में शादी की शहनाई बजने वाली है और वो भी मेरे बेटे की। अरे तुझ जैसी सांवली लड़की से कौन शादी करेगा रे? इसलिए मैंने तुझे मोहल्ले वालों से दूरी रखा ताकि किसी को पता ना चले कि तू मेरी बीवी है। और तो और मैंने तुझसे शादी सिर्फ़ दहेज लेने के लिए की थी और बेअकल बुढ़ी दादी ने मुझे सारे पैसे दे दिए और खुद अपनी पोती का जीवन नर्क बनाकर खुद स्वर्गवासी हो गई। <laughs>
ये तुमने बहुत गलत किया है वंश, बहुत गलत। तुम्हें पता है मैं तुम्हारे बच्चे की माँ बनने वाली हूँ, मैं गर्भवती हूँ।
अरे चल चल, वो सब मेरी एक रात की गलती का नतीजा है। तू अब अपने कोख में पल रहे बच्चे को लेकर चलती बन यहाँ से।
वंश और उसके घर वाले स्वाति को घर से धक्के मारकर बाहर निकाल देते हैं, जिसके बाद स्वाति बेसहारा हो जाती है और रास्ते पर दर दर भटकने लगती है और कचरा बीनना शुरू करती है, जिनसे वो थोड़ा बहुत पैसा कमा लेती है। ये क्या से क्या हो गई मेरी ज़िंदगी। अब मैं क्या करूँ, कहाँ जाऊँ अपनी कोख में पल रहे बच्चे को लेकर। मेरा तो इस दुनिया में कोई भी नहीं रहा। अब तो मेरा मरना ही सभी मुश्किलों का हल है। मुश्किलों से थक हार कर स्वाति ट्रेन की पटरी पर जाकर जान देने की कोशिश करती है, लेकिन तभी वहाँ पर एक अमीर आदमी आकर स्वाति को बचा लेता है और उसे अपने घर ले जाता है। उस आदमी का नाम माहिर होता है और वो अपनी माँ कल्याणी संग रहता है।
स्वाति जी, ये आप क्या करने जा रही थी? आप गर्भवती हो, आप अपने साथ साथ अपने पेट में पल रहे बच्चे को भी मारने जा रही थी।
तुम्हारी कहानी सुनने के बाद एक पल के लिए तुम्हारे इस जान देने की बात पर मैं समझ सकती हूँ बेटा, लेकिन जिंदगी में मुश्किलों से हार जाना और अपने आप को खत्म करना ये बहुत गलत बात है। हमें हमेशा हिम्मत बनाए रखनी चाहिए और हर मुश्किल को मात देकर जीत हासिल करनी चाहिए।
जी कल्याणी आंटी, मुझे माफ कर दीजिए। माहिर जी, मेरी जान बचाने के लिए शुक्रिया।
स्वाति जी, अब आप कुछ दिनों के लिए मेरे घर पर ही रुकिए। यहाँ नौकर चाकर हैं जो 24 घंटे आप पर नजर रखेंगे और मैं भी हर एक मिनट आपकी देखरेख करूंगा।
स्वाति और माहिर दोनों के बीच प्यार कब पनपने लगता है ये उन दोनों को ही नहीं पता चलता। और फिर कुछ दिनों बाद वो दोनों एक दूसरे से शादी कर लेते हैं और स्वाति एक प्यारी सी बेटी को जन्म देती है और माहिर ही उसका बाप कहलाता है।
अले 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 मेरी राजकुमारी, पापा की प्रिंसेस, बिल्कुल आप पर गई है स्वाति जी, अपनी माँ की तरह ही है, दुनिया की सबसे खूबसूरत माँ की खूबसूरत बेटी। स्वाति, पूरी दुनिया तुम्हें भले ही रंग से परखे, लेकिन मेरे लिए तुम इस पूरी कायनात की सबसे सुंदर औरत हो, क्योंकि तुम्हारा दिल, तुम्हारा मन, तुम्हारी अंतरात्मा सब सुंदर है।
माहिर जी। और इस तरह एक गरीब गर्भवती कचरे वाली की जिंदगी फिर से खुशियों से भर जाती है और माहिर भले ही स्वाति की बेटी का सगा पिता ना हो, लेकिन वो उसे अपनी बच्ची की तरह ही प्यार देता है और पूरा परिवार खुशी से संग संग रहता है। दोस्तों, अगर आपको ये कहानी पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके बताएं कि कहानी में आपको सबसे अच्छा क्या लगा।